एक बार फिर से स्वागत है, हम चर्चा करेंगे श्रीलंका में हो रहे हैं कॉमनवेल्थ के देशों की जो प्रमुख की जो बैठक होने वाली है, उस बैठक को बायकॉट करने के लिए केंद्र पर डीएमके और एआईडीएमके द्वारा दबाव बनाया जा रहा है। कुछ दबाव हमने कुछ दिन पहले देखा था और अब दबाव लगातार बढ़ाया जा रहा है और इस बार सिर्फ डीएमके नहीं है, एआईडीएमके भी डीएमके के साथ है। अवधेश जी, आपसे शुरू करते हैं। आपने देखा जो हाल में हुआ, यूएन ह्यूमन राइट कमीशन में भारत ने श्रीलंका के खिलाफ वोट किया और पाकिस्तान और चीन दोनों ने श्रीलंका के साथ दोनों खड़े हुए।
और चीन।
और इस वक्त जो ये खबर अब आ रही है, जिस तरह से एआईडीएमके और डीएमके दोनों इस बात को लेकर दबाव केंद्र पर बना रहा है, क्या लगता है आपको कि भारत सरकार इस तरह की नीति या विदेश की जो नीति है उसमें खास करके नेबरहुड में प्रभावित हो जाएँगे?
नहीं, ये तो बहुत बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण और संघातक स्थिति है ना। सवाल यह है कि विदेश नीति पूरे देश को ध्यान में रख करके निर्धारित होती है, उसमें क्षेत्रीय दबाव अगर विदेश नीति को निर्धारित करने लगे तो इससे बुरा दिन देश के लिए और क्या हो सकता है। देखिए, ये तो आप समझ, ये जो
क्या पिछले बार जो क्षेत्रीय दबाव को दबाव चलते हुआ भारत ने जो वोट दिया वो
उसमें उसकी क्षेत्रीय दबाव की ही भूमिका थी, और क्या कारण हो सकता है। सवाल यह है, दोनों भूमिकाएं थी, लेकिन भारत ने उतना नहीं किया जितना द्रमुक चाह रहा था। देखिए, इस समय जो हमारे देश के सामने समस्या है कि कोई ऐसी सरकार नहीं बन पा रही है जो क्षेत्रीय दबावों से उठ के काम करे। द्रमुक के लिए उसकी लोकप्रियता खत्म है तमिलनाडु में, जिस ढंग से लिट्टे के लिट्टे, जिस ढंग से तमिलों के इशू को लेकर के वहां पार्टियों में एक प्रतिस्पर्धा है, ये एक बड़ा कॉज उनको लगता है कि इससे हम कुछ न कुछ गेन कर सकेंगे, इसलिए इसको वो चरम तक ले जाएंगे, चुनाव तक उनको ले जाना है। मैं भी इस बात से सहमत हूं कि भारत को जो जिस समय महिंद्रा राजपक्षे ने जिस प्रकार से सेना के हाथ में पूरी पूरा पूरी सेना को छूट दे दी थी और जितना तमिलों पर वह अत्याचार हुआ उसमें भारत को हस्तक्षेप करना चाहिए था। मेरे जैसे अनेक लोग लगातार लिख और बोल रहे थे कि वो युद्ध केवल श्रीलंका का नहीं भारत का भी युद्ध है, क्योंकि हमारे भारतवंशी हैं, उनके साथ हर प्रकार का अमानुषिक अत्याचार हो रहा है। लेकिन महेंद्र राजपक्षे ने बार बार कहा कि मैं तो ए, मैं तो लिट्टे का जो प्रमुख है प्रभाकरण उसको पकड़ूंगा तो भारत को सौंप दूंगा कि ले जाके राजीव गांधी की हत्या का जो है आप इस पर मुकदमा चलाइए। और कई प्रकार से कोशिश करते रहे और उन्होंने जो है पाकिस्तान के जनरल वहां आकर के वहां के सेना को ट्रेनिंग देता रहा, चीन के जनरल आकर ट्रेनिंग देता रहा और वो अपना काम करते रहे हैं। तो काफी हद तक श्रीलंका जो है।
ताकत थी वहाँ, जानते हैं वहाँ अति हम, हम लगातार इसको कवर करते हैं, जिस ढंग से वहाँ की सेना ने जो अत्याचार किया है, पकड़ पकड़ के किसी के गुप्तांग में गोली मार, तो नहीं नहीं कश्मीर और दोनों में अंतर है यार, कश्मीर नहीं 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 आप
अरे यही आरोप तो पाकिस्तान आपके कश्मीर में लगाता है, आप उसको कैसे जस्ट नहीं नहीं कैसे आप कैसे जस्टिफाई करेंगे? पाकिस्तान कहता है कि सात लाख आर्मी जो है आपने रोज लोगों को मारते हैं, आपने ह्यूमन राइट वॉलेशन कर रखा है, आप कैसे जस्टिफाई करेंगे?
भैया आप आप बहस के लिए बहस कर रहे हैं, मैं वो बात नहीं कर रहा हूं। दोनों में बहुत जमीन आसमान का अंतर है, कश्मीर और इसमें दोनों में अंतर है।
जी।
कश्मीर एक विवाद,
नहीं, सवाल कश्मीर का नहीं, विदेश नीति की बात कर रहे हैं
मैं कश्मीर का नहीं है,
तो
कि
मैं विदेश
इसीलिए
आपके ऊपर
नीति की बात कह रहा हूं,
नहीं नहीं
भी इस तरह के जी
मेरा कश्मीर इशू नहीं है।
वो इस भय से, ओहो, आज मान लीजिए सवा लाख तमिल हमारे पास रह रहे हैं, छाती पीट रहे हैं कि हम क्या करें, तो वो भारत की विदेश नीति एक बार जो गड़बड़ी हुई हमारे से, खासकर तिब्बत के मामले पर, क्या उसी को हम दोहराएंगे?
जी।
फिर इस देश का क्या, हमारे भारतवंशी कैसे? देखिए वो बिल्कुल था, उनको लिट्टे के खिलाफ वो लड़े, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं था, लेकिन जो कुछ श्रीलंका ने किया था उसको बिल्कुल विरोध होना चाहिए था एक, एक स्वाभिमानी राष्ट्र के नाते।
चलिए इस इस इस, इस जो इस तरह के मांग उठ रही है, हमारे पास समय का जो जो मांग उठ रही है इस वक्त, इन जो मांग डीएमके और आईडीएमके और जिस तरह से दबाव दबाव
लेकिन नहीं, मेरा केवल इतना ही कहना है, मैं हम्म। नहीं, इसका तो कोई कारण नहीं। अगर पाकिस्तान के समय भी जो हुआ तो अटल जी गए कि नहीं गए सार्क सम्मेलन में?
नहीं नहीं, मैं समझता हूं कि ये जो डीएमके की डिमांड है,
गए डीएमके
ये गलत है,
डीएमके देश दोनों की डिमांड है, इसको देश के अंदर चीजों पर उठाएं, लेकिन अब कॉमनवेल्थ हेड्स की मीटिंग में भारत नहीं जाना चाहिए, यूएनओ में नहीं जाना
डीएमके
ये बिल्कुल गलत है,
चाहिए। ये निर्धारण, ये दबाव किसी भी पार्टी का, क्षेत्रीय पार्टी का भारत की विदेश नीति पे नहीं मानना चाहिए, चाहे कोई पार्टी हो।
लेकिन इस मांग पर भारत सरकार झुकी है।
करनी भी नहीं चाहिए, गैर जिम्मेवार डिमांड है।
आपने देखा है पीछे भारत सरकार, भारत की सरकार जो है इस पर झुकी, जो बात आपने कही।
नहीं तो ये गलत है। भारत सरकार अपनी सरकार को।
नहीं नहीं, भारत को कड़ा रुख तो अपनाना ही चाहिए था, लेकिन यह संदेश जो जा रहा है ना कि डीएमके के द्वारा, डीएम के खिलाफ नहीं, इस समय अब द्विपक्षीय नहीं, इस समय एक प्रस्ताव दुनिया के सामने आया कि भाई इसकी जांच कराओ, आपने जो कुछ भी किया है इसकी जांच होनी चाहिए, एक न्याय संगत मांग है, उस जांच कैसे हो ये करे, ऐसे कैसे होगा कि आप इतने लोगों को मार देंगे इस ढंग से छोड़ देंगे, वो तो जांच उनको करानी पड़ेगी, वो चाहे जितना भागे, नहीं तो उस पर बैन लगा करके उनको दुनिया से पैसा मिलना बंद करना पड़ेगा, ऐसे थोड़े होता है।
कहां पे अपना, अपना सवाल ये है कि आपको द्विपक्षीय बातचीत में अपनाना चाहिए या जी जी चलिए चलिए हमारे पास समय खत्म हो गया। अवधेश जी बहुत बहुत धन्यवाद, पुष्पेंद्र बहुत बहुत धन्यवाद, आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।